हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज मैं आपको कक्षा तीन का, कक्षा तीन का पर्यावरण विषय पढ़ाने जा रही हूँ। तो आज हम पढ़ेंगे पाठ तेरह, हमारी संवेदनाओं की साझेदारी, हमारी संवेदनाओं की साझेदारी। तो बच्चों, मैंने पहले आपको ये सब पढ़ा दिया है। प्रश्न नंबर एक, प्रश्न नंबर दो, प्रश्न नंबर तीन, प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर पाँच, मैंने इतने आपको पढ़ा दिए हैं। अब आज हम प्रश्न नंबर छः से पढ़ेंगे बच्चों। तो प्रश्न नंबर छः से क्या है, हमारे बड़े प्रश्न उत्तर हैं, तो वहाँ से आज हमको पढ़ना है। तो बच्चों, प्रश्न नंबर छः है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए। तो प्रश्नों के उत्तर हमको संक्षेप में लिखना है। तो पहला है, सीमा के पापा दादी के लिए अखबार जोर से पढ़ते हैं, क्या आप भी बुजुर्गों के लिए कुछ करते हैं? तो हाँ, मैं दादी को दादी को चश्मे खोज कर उनको देती हूँ। क्या मैं दादी को चश्मे खोज कर देती हूँ, दादी को मंदिर ले जाती हूँ। कितनी बार दादाजी दादाजी की कोई वस्तु या दवा लाना हो तो वह वो भी मैं काम करती हूँ। तो बच्चों देखो यहाँ पे क्या है, पहला प्रश्न जो हमारा है उसमें लिखा है कि आप जोर जोर से अखबार पढ़ के बुजुर्गों को सुनाते हैं, तो और कुछ भी आप काम करते हो? तो देखो हम करते हैं, दादाजी के चश्मे दादाजी के चश्मे खोज कर देते हैं, उनकी दादाजी को मंदिर ले जाती हूँ। कितनी बार दादाजी की कोई वस्तु या दवा होती है तो भी वो लाकर मैं उनका काम करती हूँ, इस तरह से। फिर दूसरा है, रवि भाई बिना देखे कई सारी बातें बोल बोल सॉरी रवि भाई बिना देखे कई सारी बातें कैसे सुन कैसे जान जाते हैं? तो रवि भाई अंधे हैं, क्या हैं? अंधे हैं आँख से, तो वो कैसे कई बातें पहचान जाते हैं, यानी किसी की आवाज़ हो तो वो सब सुन जाते हैं, तो वो कैसे सुन जाते हैं? तो रवि भाई देख नहीं सकते, वह उनकी श्रवण शक्ति तीव्र है, उनकी श्रवण शक्ति तीव्र है, उससे वह अच्छी तरह से सुन सकते हैं। क्या करते हैं? अच्छी तरह से सुन सकते हैं और स्पर्श भी करके बहुत सी चीज़ों को पहचान लेते हैं। स्पर्श भी करके क्या करते हैं, वो बहुत सी चीज़ों को पहचान लेते हैं। तीसरा है, बुढ़ापे में लोगों को क्या क्या तकलीफ़ें हो सकती है? तो बुढ़ापे में लोगों को बहुत सी तकलीफ़ें होती हैं। बुढ़ापे में लोगों को बहुत सी तकलीफ़ें होती हैं। तो देखो वे पहला है, वे अच्छी तरह से देख नहीं सकते। क्या करते हैं बुढ़ापे में? वे अच्छी तरह से देख नहीं सकते। दूसरा, वहाँ अच्छी तरह से सुन नहीं सकते, वे अच्छी तरह से सुन नहीं सकते। तीसरा, उनके घुटन और पैर में दर्द रहता है। क्या है? तीसरा, उनके पैर और घुटन में दर्द रहता है। चौथा, हाथ ध्रुजने होने से वह कोई वस्तु अच्छी तरह से पकड़ नहीं सकते। क्या है? चौथा, हाथ दुरुस्त होने से वह कोई वस्तु अच्छी तरह से पकड़ नहीं सकते। फिर चौथा है, क्या आपको कभी छड़ी की ज़रूरत पड़ी है? कब? आपको कभी छड़ी की ज़रूरत पड़ी है और कब पड़ी? तो हाँ, जब किसी को पैर में मोच आ गई हो तब चलने के लिए छड़ी का टेके की ज़रूरत पड़ती है। क्या है? जब किसी को मोच आ गई हो तो छड़ी को पेन पैर के टेके से चलने में ज़रूरत पड़ी है। फिर तीसरा है, क्या आप सोच सकते हैं आपको छड़ी की ज़रूरत कब पड़ी? तो नहीं, मुझे कभी छड़ी की ज़रूरत नहीं पड़ सकती। क्या है? नहीं, मुझे कभी छड़ी की ज़रूरत पड़ ही नहीं सकती। अब छठा है, जो लोग देख नहीं सकते उन्हें हम कैसे मदद कर सकते हैं? जो लोग देख नहीं सकते उनको हम कैसे मदद कर सकते हैं? तो देखो, बस में उनको बैठने की जगह देते हैं, बस में उनको बैठने की जगह देते हैं, उनको सीढ़ी चढ़ाते हैं, उनको रास्ता बताने में मदद करते हैं, फिर उनके लिए समाचार पत्र पढ़ते हैं और उनको उनको सुना सकते हैं। क्या क्या है? उनको समाचार पत्र पढ़कर सुना सकते हैं। तो पहला क्या है? बस में उनको बैठने की जगह देते हैं, उनको सीढ़ी चढ़ाने की, सीढ़ी चढ़ाने में मदद करते हैं, उनको रास्ता बताने में मदद करते हैं और उनके लिए समाचार पत्र पढ़ के उनको सुना सकते हैं। फिर सातवां है, आप अपनी आंखें बंद करके सुनिए किस, किसकी आवाज़ें सुनाई देती है। तो आंखें बंद करके देखते तो पंखे की, वाहन की तथा माता रसोई करे वो बर्तनों की आवाज़ सुनाई देती है। किसकी? आंखें बंद करके देखते हैं तो किस किस की? पंखे की, वाहन की, टीवी चालू रहती है उसकी, रसोई और माता रसोई रसोई करती है उसकी आवाज़ सुनाई देती है। अब आगे है हमारा प्रश्न नंबर आठ, जो लोग देख नहीं सकते वे लोग कैसे पढ़ते हैं? जो लोग देख नहीं सकते वो लोग कैसे पढ़ते हैं? जो लोग देख नहीं सकते वे लोग के लिए पढ़ने तथा लिखने की रीत को ब्रेल लिपि कहते हैं। क्या है? जो लोग पढ़ नहीं सकते, जो लोग देख नहीं सकते, उनके लिए क्या है? लिखने की लिखने की रीत के लिए के लिए ब्रेल लिपि कहते हैं। अब नौ नंबर है, रवि भाई ने किताबों की क्या विशेषता है और क्यों? रवि भाई की किताबों की क्या विशेषता है और क्यों? रवि भाई की किताबें वह साधारण किताबों की तरह नहीं बल्कि मोटे कागज़ पर उभरे हुए बिंदुओं की उंगली घुमाकर पढ़ी जाती है। क्या है? रवि भाई की किताबों की क्या विशेषता है? तो रवि भाई की किताब वह साधारण किताबों की तरह नहीं बल्कि मोटे कागज़ पर उभरे हुए बिंदुओं की उंगली घुमाकर पढ़ी जाती है। जो लोग देख नहीं सकते उनमें उनसे, उनके लिए वह होती है, इसलिए ये विशेषताएं हैं। जो लोग देख नहीं सकते बच्चों, उनके लिए वो ऐसी किताबें होती हैं। जो मोटा कागज़ होता है उसके ऊपर बिंदु खाट खाट के और उनके ऊपर अंगुली घुमा घुमा के वो लोग पढ़ते हैं, तो इसलिए वो किताबें उनके लिए की गई है और उनकी किताबों की ये विशेषता है। अब दसवां है, ब्रेल लिपि की क्या विशेषता है? तो ब्रेल लिपि उखड़े हुए बिंदुओं के ऊपर उंगली घुमाकर पढ़ते हैं, यह विशेषता है। क्या है? ब्रेल लिपि उखड़े हुए बिंदुओं के ऊपर उंगली घुमाकर पढ़ते हैं, उसकी यह विशेषता है। अब ग्यारहवा, ब्रेल लिपि की खोज कैसे हुई? ब्रेल लिपि की खोज कैसे हुई? तो ब्रेल लिपि ब्रेल लिपि फ्रांस के देश में रहने वाले थे, फ्रांस के देश में रहने वाले थे। जब वह तीन साल के थे तब एक दिन अपने पिता के औजार से खेल रहे थे। क्या कर रहे थे? अपने पिता के औजार से खेल रहे थे। अचानक नुकीले औजार से उनकी आंख में चोट लगी और आंख और एक आंख से अंधे हो गए। उन्हें आंखों से बिल्कुल बिल्कुल देखना बंद हो गया। उनको पढ़ने में बहुत बहुत रुचि थी। वे हार नहीं मानते थे। वह वह तरकीब सोचते ही रहते थे और इस तरह से उन्होंने ब्रेल लिपि की खोज की। अब प्रश्न नंबर ग्यारह है, प्रज्ञाचक्षु व्यक्ति के तीन पैर होते हैं, कैसे? तो इनके तीन पैर होते हैं, प्रज्ञाचक्षु व्यक्ति होते हैं उनके तीन पैर होते हैं, दो इस प्रकार के, दो उनके खुद के और एक उनकी सफ़ेद छड़ी, जिनके बगैर वे जिनके बगैर वे अपने दोनों पैर से ज़्यादा दूर नहीं चल सकते हैं। तो बच्चों इस तरह से मैंने आपको ये समझाया। एक बार फिर से मैं पढ़ देती हूँ। सीमा के पापा दादी के लिए अखबार जोर से पढ़ते हैं, क्या आप बुजुर्गों के लिए कुछ कर सकते हो? एक बार बच्चों हम फिर से पढ़ लेते हैं। तो प्रश्न मैंने आपको पढ़ाया, अब उत्तर मैं दादाजी के चश्मे खोज कर उनको देती हूँ, दादाजी का मंदिर ले जाती हूँ। कितनी बार दादाजी की कोई वस्तु या दवा लाना हो तो वो भी काम करती हूँ। फिर दूसरा, रवि भाई बिना देखे कई सारी बातें कैसे जान जाते हैं? तो रवि भाई देखे बिना, रवि भाई देख नहीं सकते, उनकी श्रवण शक्ति तीव्र है, उससे वह अच्छी तरह से सुन सकते हैं और स्पर्श भी बहुत अच्छे से वस्तुओं को पहचान लेते हैं। तीसरा, बुढ़ापे में लोगों को क्या-क्या तकलीफ़ें होती हैं? तो वे अच्छी तरह देख नहीं सकते, वे अच्छी तरह सुन नहीं सकते, उनके घुटन और पैर में दर्द रहता है, हाथ ध्रुजने लगते हैं और कोई वस्तु अच्छी तरह से पकड़ नहीं सकते। चौथा है, क्या आपको कभी छड़ी की ज़रूरत पड़ी है? हाँ, जब किसी को पैर में मोच आ गई हो तो चलने के लिए छड़ी का टेके की ज़रूरत पड़ती है। पांचवा, क्या आप सोच सकते हैं आपको छड़ी की ज़रूरत कब पड़ सकती है?
तो नहीं, मुझे कभी छड़ी की ज़रूरत नहीं पड़ सकती। छठा, जो लोग न देख नहीं सकते उनको हम कैसे मदद कर सकते हैं? तो बस में उनको बैठने के लिए जगह देते हैं, उनको सीढ़ी चढ़ाने में मदद करते हैं, उनको रास्ता बताने में मदद करते हैं, उनके लिए समाचार पत्र पढ़ते हैं और उनको सुनाते हैं। प्रश्न नंबर सात, आप अपने आँखों को बंद करके सुनिए किस किस की आवाज़ सुनाई देती है। तो आँखें बंद करके पंखे की, वाहनों की तथा माता की रसोई करने के बर्तनों की आवाज़ सुनाई देती है। आठवां है, जो लोग देख नहीं सकते वे लोग कैसे पढ़ते? जो लोग देख नहीं सकते वे लोग वे लोगों के लिए पढ़ने तथा लिखने के लिए ब्रेल लिपि कहा जाता है। रवि भाई ने, नौवां है, रवि भाई ने किताब की विशेष की क्या विशेषता बताई? रवि भाई ने किताबों को साधारण किताबों की तरह नहीं बल्कि मोटे कागज़ पर उभरे हुए बिंदुओं को उंगली घुमाकर पढ़ी जाती है। जो लोग देख नहीं सकते उनके लिए छोटी होती है, ये विशेषताएं हैं। दसवां, ब्रेल लिपि की क्या विशेषता है? तो ब्रेल लिपि उखड़े हुए बिंदुओं के ऊपर उंगली घुमाकर पढ़ते हैं और उसकी यह विशेषताएं हैं। ग्यारहवां, ब्रेल लिपि की खोज किसने की? ब्रेल लिपि फ्रांस के में के देश में रहते थे। जब वो उन्हें वह तीन साल के थे तब एक तीन तब एक दिन अपने पिता के औजार से खेल रहे थे। अचानक उनके नुकीले उनके नुकीले औजार से उनकी आंख में चोट लग गई और आंखें बंद हो गई और उन्हें आंखों से बिल्कुल बंद हो आंखों से बिल्कुल दिखना बंद हो गया और वह पढ़ने में बहुत ही होशियार थे। वे हार नहीं मानते थे, वह नहीं कोई तरकीब ही सोचते थे और उन्हें ब्रेल लिपि की खोज की। प्रज्ञाचक्षु व्यक्ति के तीन पैर होते हैं कैसे? तो इनके तीन पैर होते हैं जो इस प्रकार के, जो दो पैर उनके होते हैं, दो उन खुद के और एक उनकी छड़ी, जिसके बगैर वे अपना काम ज़्यादा वे अपना काम पैरों से ज़्यादा दूर चलकर नहीं कर सकते हैं। तो बच्चों, इस तरह से मैंने आपको पाठ तेरह आज कंप्लीट करा दिया है। तो आपको जो मैंने पाठ पढ़ा दिया है वो अपनी स्वाध्याय पोथी में कंप्लीट करेंगे। तो बच्चों, आज के लिए मैं इतना ही पढ़ाऊँगी, आगे के लिए आगे वीडियो में पढ़ाऊँगी। ठीक है बच्चों, thank you.